आप सभी को नमस्कार। तो चलिए शुरू करते हैं अपना POLARISING EFFECT का लेक्चर 2। जैसा कि अभी तक हमने GOC के दो लेक्चर पढ़ चुके हैं, जिसमें हमने सबसे पहले स्ट्रक्चरल थ्योरेटिकल इफेक्ट्स और एक्सपेरिमेंटल इफेक्ट्स की बात की थी। उसमें हमने सबसे पहला स्ट्रक्चरल थ्योरेटिकल इफेक्ट, जिसमें हमने POLARISING EFFECT पढ़ना स्टार्ट किया है, उसका एक लेक्चर ऑलरेडी खत्म कर चुका है। अब हम उसी लेक्चर को अपना कंटिन्यू करते हैं और आज भी हम पढ़ते हैं POLARISING EFFECT. यहाँ पर हम लोग जो POLARISING EFFECT में अभी तक हमने पढ़ा था, वो POLARISING EFFECT में हमने सबसे पहले पढ़ा था कि POLARISING EFFECT को क्लासिफिकेशन कैसे करते हैं। तो हमारे पास क्लासिफिकेशन के दो तरीके होते थे, एक तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस बेस्ड तरीका होता था और एक हमारे पास होता था ऑर्बिटल कंट्रीब्यूशन बेस्ड। तो आज जो हम स्टडी करने वाले हैं वो हम पढ़ने वाले हैं orbital contribution based polarization effect. ठीक है, किस तरीके से ऑर्बिटल का कंट्रीब्यूशन रोल प्ले करता है एक POLARISING EFFECT में, वो हम आज स्टडी करने वाले हैं। तो अगर मैं इसमें आपसे डिस्कस करता हूं तो आपको यहां पर एक दो पॉइंट समझाने हैं। सबसे पहला पॉइंट जो आपको समझाना है वो यह समझाना है कि यदि आपके पास कार्बन एटम है, ठीक है, यदि कार्बन एटम है और उस कार्बन एटम की क्या है, हाइब्रिडाइजेशन है और वो डिफरेंट हाइब्रिडाइजेशन है, तो उस केस में हम लोग डिफरेंट हाइब्रिडाइजेशन के केस में हम लोग यहां पर डील कर सकते हैं ऑर्बिटल कॉन्ट्रैक्शन, ऑर्बिटल कंट्रीब्यूशन। और इसी को मैं अगर अच्छे से बताऊं तो मैं स्पेशली एस ऑर्बिटल की बात कर रहा हूं तो मैं बोल सकता हूं percent S character, percent S character. मैंने आपको बोला था कि हमारे पास POLARISING EFFECT होने को तो बहुत सारे होते हैं, लेकिन एक ऑर्बिटल कंट्रीब्यूशन बेस्ड होता है जिसको हम बोलते हैं परसेंट एस कैरेक्टर। ये सबसे पहली बात है। अगर मैं इस बात के बाद दूसरी बात समझाने की कोशिश करूं तो हम बोल सकते हैं कि जब हमारे पास एटम जो होते हैं वो जो एटम इन्वॉल्व होते हैं, इन्वॉल्व्ड एटम क्या होंगे अगर सेम, तो हम बोल सकते हैं जब एटम इन्वॉल्व सेम होते हैं तो उस केस में कभी कभी percent S character is dominating over conjugation effect. अगर मैं कॉन्जुगेशन इफेक्ट में यहां पर बात करता हूं तो जनरली मेरा मतलब है रेजोनेंस से। मैं बोल सकता हूं कि जब भी हमारे पास एटम इन्वॉल्व सेम होते हैं तो कभी कभी परसेंट एस कैरेक्टर डोमिनेट कर जाता है कॉन्जुगेशन इफेक्ट पे। लेकिन यदि हमारे पास एटम इन्वॉल्व डिफरेंट हैं, यदि जो हमारे पास एटम इन्वॉल्व हैं, जो भी हम निकालने वाले हैं एसिडिटी, बेसिसिटी, जो भी चीजें, जो भी हमारे पास प्रॉपर्टी रही होगी, तो उसमें अगर हमारे पास एटम इन्वॉल्व डिफरेंट है तो हम बोल सकते हैं कि conjugation effect always dominating over percent S character. ये आपको यहां पर तीन पॉइंट्स स्टार्टिंग मुझे समझाने हैं। अब मैं इस पॉइंट को समझाऊं सबसे पहले तो इस पॉइंट से समझाने के लिए मैं एक एग्जांपल की हेल्प लेता हूं। और इस एग्जांपल में क्या है हमारे पास, जैसे मान लो मैं आपके सामने इस तरीके से ये यहां पर तीन कंपाउंड्स बनाता हूं। जब मैं ये तीन कंपाउंड्स बना रहा हूं तो आप जरा ध्यान से देखेंगे तो इन तीनों ही कंपाउंड्स में मैं यहां पर एक H indicate करूंगा, ये H, ये वाला H और ये वाला H। आपको इन तीनों ही क्वेश्चन में एसिडिटी ऑर्डर बताना है, आपको इन क्वेश्चन में बताना है एसिडिटी ऑर्डर ऑफ इंडिकेटेड H। इन तीनों ही कंपाउंड में सबसे ज्यादा एसिडिक करेक्टर कौन रखेगा? तो मैंने बोला था ऐसे क्वेश्चंस करने के लिए आप हमेशा क्या करोगे, H+ निकालोगे, सबसे H+ निकालोगे और कॉन्जुगेट बेस बनाओगे। जब आप इनका कॉन्जुगेट बेस बनाओगे तो आप देखोगे यहां पर <clears throat> जो H जिससे निकला है, जो नेगेटिव चार्ज आएगा, मैं सीधा यहां लिख देता हूं, जो नेगेटिव चार्ज आएगा वो नेगेटिव चार्ज यहां पर तो sp3 वाले पे आ रहा है, यहां पर तो sp2 वाले कार्बन पर आएगा और यहां पर sp वाले कार्बन पर आएगा। ये क्वेश्चन मैंने बेसिक GOC में डिस्कस कर रखा है, तो इसलिए मैं ज्यादा डिटेल में ना जाके मैं आपको चीजें ये समझाता हूं। अब क्योंकि नेगेटिव चार्ज sp3 पे आया है, sp2 पे आया है, sp पे आया है, और हमें नोट में एक बात पता है कि जहां पर परसेंट S character ज्यादा तो वहां पर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी भी ज्यादा, और जहां पर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा वहां पर नेगेटिव चार्ज होल्डिंग कैपेसिटी ज्यादा, जिसकी वजह से कॉन्जुगेट बेस क्या हो जाएगा, वीक, उसकी कोरस्पॉन्डिंग एसिड क्या हो जाएगा, स्ट्रॉन्ग। तो मैं बहुत आसानी से बोल सकता हूं कि इसका एसिडिक करेक्टर सबसे पहले होगा, उसके बाद इसका एसिडिक करेक्टर होगा और उसके बाद इसका एसिडिक करेक्टर होगा। इस क्वेश्चन की हेल्प से मैं आपको सिर्फ इतना समझाना चाहता हूं कि किस तरीके से मैं POLARISING EFFECT में परसेंट एस करेक्टर का इंट्रोडक्शन कर रहा हूं, किस तरीके से मैं यूज कर रहा हूं अपने क्वेश्चंस को समझाने के लिए। तो ये वाली बात एकदम स्टार्टिंग है जो कि आपको समझ में आ चुकी है। अब हम इन्हीं कॉन्सेप्ट्स को आगे बढ़ाते हुए और चीजों को डिस्कस करते हैं और बातें करते हैं जिसमें आपको मुझे कुछ चीजें समझानी है, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। अगर अब मैं आपसे आगे बात करता हूं तो मैं आपको कुछ अच्छे अच्छे एग्जाम्पल लेता हूं, उन एग्जाम्पल के थ्रू मैं आपको POLARISING EFFECT का थोड़ा सा मतलब समझाऊंगा। हम लोगों ने अभी तक POLARISING EFFECT में दो बातें पढ़ चुकी हैं, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस बेस्ड और ऑर्बिटल कंट्रीब्यूशन बेस्ड। अब उन एग्जाम्पल को लेने से पहले मैं आपको एक ऑर्डर बताता हूं। POLARISING EFFECT का एक ओवरऑल ऑर्डर होता है, POLARISING effect overall order. अगर मैं POLARISING EFFECT के ओवरऑल ऑर्डर की बात कर रहा हूं तो इसमें सबसे पहले हम लोग यहां पर कंसीडर करते हैं percent S character with most या मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम। सबसे पहले नंबर पर होता है परसेंट एस करेक्टर जिसके पास मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम भी यहां पे इन्वॉल्व होना चाहिए। दूसरे नंबर पर बोल सकता हूं percent S character with less electronegative atom. अब लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम में आप जनरली यहां पर कार्बन को मान सकते हैं। उसके बाद इसके बाद जो डोमिनेटिंग करता है वो हम लोग ले सकते हैं इंडक्टिव इफेक्ट, और इसी के साथ हम लोग इलेक्ट्रोनेगेटिविटी को भी कंसिडर कर सकते हैं। चौथे नंबर पर हम ले सकते हैं dipole moment effect, dipole moment effect. और लास्ट वाले पे हम लोग ले सकते हैं वीक POLARISING EFFECTADVANCE. Last वाले पे हमारे पास क्या जाएगा, वीक POLARISING EFFECTADVANCE. इसमें कौन कौन से इफेक्ट्स थे? एक मैंने आपको वंडरवॉल इफेक्ट बताया था और एक मैंने आपको हाइड्रोजन बॉन्डिंग बताया था ना। एक मैंने आपको वंडरवॉल इफेक्ट बताया था और एक मैंने आपको हाइड्रोजन बॉन्डिंग बताया था। तो इस तरीके से आपको ये पूरा का पूरा सीक्वेंस इसी तरीके से लगाना है। जब भी आप लोग POLARISING EFFECTADVANCE की बात करेंगे और आप ये देखोगे कि कहां पर सबसे ज्यादा चार्ज सेपरेशन हो रहा है, तो सबसे ज्यादा चार्ज सेपरेशन इस केस में होगा, उसके बाद इस केस में होगा, उसके बाद यहां पर, फिर यहां पर और फिर यहां पर। इस तरीके से हमारे पास सारी की सारी चीजें चलने वाली है। तो चलिए ये सारी ही चीजों को हम लोग क्वेश्चंस की हेल्प से समझते हैं। तो अगर मैं आपके सामने सबसे पहले क्वेश्चन को उठाता हूं तो सबसे पहला क्वेश्चन मेरा यहां से स्टार्ट है। ध्यान से आप लोग क्वेश्चन को देखिएगा, बहुत अच्छे अच्छे कॉन्सेप्ट है यहाँ पर क्वेश्चंस के थ्रू जो मैं आपको समझाना चाहता हूं। जैसे मान लीजिए मैं आपके पास ये कंपाउंड बनाता हूं और इस कंपाउंड में यहां पर मैं COOET group को इंट्रोड्यूस करता हूं। अब मेरे पास यहां पर क्या है, इंडिकेटेड एक मैं H कर रहा हूं और मेरे पास जो क्वेश्चन यहां पर बनेगा वो बनेगा एसिडिटी ऑर्डर बताइए, एसिडिटी ऑर्डर बताइए। अब जब मैं क्वेश्चन ये करूंगा तो मेरा एसिडिटी ऑर्डर बताने के लिए जो दिमाग काम करेगा वो सिंपल सा ये काम करेगा कि मैं दोनों से H+ निकाल दूं। जब मैं दोनों से H+ निकालूंगा तो H+ निकालने के बाद जो इनकी तस्वीर बन के आएगी वो कुछ ऐसी बन के आएगी, यहां पर माइनस, और यहां से भी जब H+ निकालूंगा तो यहां पर भी जो बन के आएगा वो यहां से भी, यहां पे H मैंने निकाला है तो यहां पर COOET होगा और यहां पर माइनस होगा और यहां पर डबल बॉन्ड। जरा आप ध्यान से देखोगे इस क्वेश्चन को करने के लिए मैंने दोनों के H+ निकाले, दोनों के कॉन्जुगेट बेस बनाए, जिसमें नेगेटिव चार्ज ज्यादा स्टेबल होगा इसका मतलब वह वीक और उसके कोरस्पॉन्डिंग एसिड स्ट्रॉन्ग। अब आप देखिए दोनों ही के नेगेटिव चार्ज एरोमेटिसिटी में इन्वॉल्व हो रहे हैं तो ओवरऑल एरोमेटिसिटी जा रही है। अब ध्यान समझना जहां पे मिसकंसेप्शन क्या होती है। यहां पर पहला दिमाग ऐसा लगता है कि सर ये जो नेगेटिव चार्ज है वो इसके साथ भी रेजोनेंस दिखा रहा है इस तरीके से C double bond O और OET, तो ये वाला जो नेगेटिव चार्ज है अगर यहां पर भी रेजोनेंस में जाएगा तो ओवरऑल इसका जो एरोमेटिसिटी है उस पर फर्क आएगा, मतलब इस नेगेटिव चार्ज का एरोमेटिक कैरेक्टर में जाना थोड़ा सा कम हो जाएगा। एक पहली सोच तो ये है, जो आपकी पहली सोच काम कर रही है वो ये है कि सर जो नेगेटिव चार्ज है यहां पर फुली इन्वॉल्व नहीं है एरोमेटिसिटी में, लेकिन यहां पर जो नेगेटिव चार्ज है क्या है, फुली इन्वॉल्व है एरोमेटिसिटी में, और फुली अगर इन्वॉल्व है तो सर इसका मतलब ये ज्यादा स्टेबलाइज होगा तो ये ज्यादा वीक होगा, इसके कोरस्पॉन्डिंग एसिड ज्यादा स्ट्रांग होगा। लेकिन ऐसा सोच बिल्कुल गलत है। आप अगर देखोगे तो एक्चुअली ये ऐसे ना होकर अगर मैं इसको ऐसे बना दूं तो कोई दिक्कत, अब आप जरा ध्यान से देखो, तो क्या अब ये पूरा का पूरा इलेक्ट्रॉन क्लाउड अपने साथ ले लेगा क्या? नहीं। यही चीज समझनी है कि हम लोग जब हायर ऑर्डर केमिस्ट्री पढ़ते हैं तो हमारे दिमाग बहुत अलग अलग तरीके से काम कर सकते हैं। क्यों काम कर रहे हैं? क्योंकि हमने अलग अलग तरीके के अप्रोच पढ़े हैं, अलग अलग टीचरों से पढ़ा है, अलग अलग चीजें समझी हैं और कुछ ना कुछ अपनी ही अलग केमिस्ट्री बना रहे हैं। ठीक है, तो मैं ये समझा रहा हूं कि एक पहला दिमाग ये जब काम कर रहा था तो हमें नेगेटिव चार्ज यहां पर भी जाता हुआ दिख रहा था, जो कि एरोमेटिसिटी में कम पार्टिसिपेट कर रहा था, जिसकी वजह से स्टेबिलिटी कम हो रही थी और ये फुली इन्वॉल्व हो रहा था। पहला दिमाग ये काम कर रहा था, लेकिन मैंने बोला आप इसको ऐसे ना समझकर ऐसे समझिए। जब आप ऐसे समझेंगे तो ये क्या पूरा का पूरा जो इलेक्ट्रॉन क्लाउड है वो लेके भाग जाएगा क्या? ऐसा तो नहीं हो सकता। तो ये पूरा का पूरा इलेक्ट्रॉन क्लाउड के रूप में समझिए, और जब इलेक्ट्रॉन क्लाउड के रूप में समझ रहे हैं तो आप इस इफेक्ट को नेग्लिजिबल मान लो। आप ये मत मानो कि ये नेगेटिव पूरा इलेक्ट्रॉन क्लाउड यहां पर जा रहा है, आप तो ये समझिए पूरा का पूरा एरोमेटिसिटी में इन्वॉल्व है। तो एरोमेटिसिटी फैक्टर इसमें भी है, एरोमेटिसिटी फैक्टर इसमें भी है, लेकिन कुछ प्लस फैक्टर क्या है? अगर आप जरा ध्यान देखोगे तो COOET, ये यहां पर अपना प्लस फैक्टर क्या लगाएगा, ये माइनस आई इफेक्ट लगाता है। अगर माइनस आई इफेक्ट लगाएगा तो ये इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप की तरह काम करेगा। तो इसका मतलब इसका जो कॉन्जुगेट बेस हमने बनाया है, ये जो हमने कॉन्जुगेट बेस बनाया है, इस कॉन्जुगेट बेस पर जो नेगेटिव चार्ज है वो स्टेबल ज्यादा है। अगर स्टेबल ज्यादा है तो इसका मतलब क्या होगा? वीक, और इसके कॉरस्पॉन्डिंग एसिड क्या होगा? स्ट्रॉन्ग। तो इस बेहतरीन से क्वेश्चन में जो इनके एसिडिटी ऑर्डर की बात हम करेंगे वो हम ऐसे करेंगे। ऐसे मैं क्वेश्चन और लेने वाला हूं, आप दोबारा इस कॉन्सेप्ट को समझते हुए चलिए कि किस तरीके से हमें चीजों को समझना है और कैसे ऑब्जर्व करना है। यही होता है जहां पर हमें चीजों को ऑब्जर्व करना आना चाहिए बहुत अच्छे से। तो अभी तक हमने इस क्वेश्चन से बात की है, चलिए मैं आपसे एक क्वेश्चन और डिस्कस करता हूं। उस क्वेश्चन को डिस्कस करते हैं आगे। इस ऑर्डर को आप थोड़ा सा याद रखिएगा किस तरीके से POLARISING EFFECTADVANCE organic chemistry NETGATE by sumit sir करता है, कौन सबसे ज्यादा चार्ज सेपरेशन करता है और कौन सबसे कम चार्ज सेपरेशन करता है। तो वीक वंडरवॉल इफेक्ट्स या हाइड्रोजन बॉन्डिंग कहीं ना कहीं POLARISING EFFECTS इतना अच्छे से नहीं दिखाते जितना अच्छे से हमारे पास कौन दिखाते हैं, स्टार्टिंग वाले percent S factor with more electronegative atom. चलिए अब मैं आपसे क्वेश्चन नंबर 2 की बात करता हूं। तो अगर मैं क्वेश्चन नंबर 2 की बात करूंगा तो इसमें क्वेश्चन देखना, मैं आपको वही थोड़े से कंपाउंड वैसे ही बनाता हूं। यहां पर H है, यहां पर COOET है। अब मैं यहां पर थोड़ा सा ग्रुप को इंट्रोड्यूस कर दूंगा, COOET, यहां पर H और यहां पर आप बना लो CMe3, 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 CMe3। ठीक है, ऐसे ये A हो गया आपके पास, ये B हो गया आपके पास, अब अगर मैं अगला बताऊं तो यहाँ पर क्या है, यहाँ पर H है, यहाँ पर COOET है, यहाँ पर मैं लगा दूं CF3, यहाँ पे मैं लगा दूं CF3, सभी जगह पे मैं CF3 लगा रहा हूं, ठीक है। ये हो गया C part. ऐसे ही D वाला और लास्ट ले लेते हैं। अगर लास्ट में मैं बात करता हूं तो यहाँ पर COOET, यहाँ पर H, देखिएगा जरा ध्यान से, यहाँ पर मैं अब CCl3 लगा रहा हूं, यहाँ पर भी CCl3, यहाँ पर भी CCl3 और यहाँ पर भी CCl3। ये हमारे पास A B C D चार पार्ट है और हमें यहाँ पर इस क्वेश्चन को बताना है कि इनका एसिडिटी ऑर्डर क्या है। मुझे इनके एसिडिटी ऑर्डर को अच्छे से समझाना है। अब अगर मैं इनके एसिडिटी ऑर्डर की बात करता हूं, दोबारा से वही कार्यक्रम होगा, जो भी हमारे पास ये इंडिकेटेड H है, इन इंडिकेटेड H को निकालने के बाद जो इनका कॉन्जुगेट बेस बनेगा, ठीक है, वो कॉन्जुगेट बेस जितना ज्यादा स्टेबलाइज होगा, इसका मतलब मैं क्या बोलूंगा कि उसके कोरस्पॉन्डिंग वह उतना ही वीक है और उसके कोरस्पॉन्डिंग एसिड उतना ही स्ट्रांग है। इस लाइन को मैं कहीं ना कहीं दोबारा से लिखता हूं। यदि आप कोई एसिड है उससे आप H+ निकालते हैं और कॉन्जुगेट बेस बनाते हैं, इस पॉइंट को ही समझना है जो कि मैं बार बार यूज कर रहा हूं। तो कॉन्जुगेट बेस के ऊपर क्या आता है, नेगेटिव चार्ज, और नेगेटिव चार्ज जितना ज्यादा स्टेबल होगा, इस पॉइंट को ही हमें समझना है कब स्टेबल है और कब अनस्टेबल है। तो इसका मतलब वह उतना ही वीक कॉन्जुगेट बेस होगा और उसके कोरस्पॉन्डिंग एसिड उतना ही स्ट्रांग होगा। मैं पूरे के पूरे एसिडिक कैरेक्टर के क्वेश्चन में इस लाइन को ही यूज कर रहा हूं और जो कि एक बार नहीं बार बार यूज कर रहा हूं। तो अगर मैं इस क्वेश्चन में बात करता हूं, मुझे बताइएगा कि इनकी एसिडिटी ऑर्डर क्या है, या क्वेश्चन को घुमा सकता है इनका पीके ऑर्डर क्या है। तो इस क्वेश्चन को करने के लिए मैं कैसे करूंगा, सभी H+, H+, H+ निकालो। देखो सब में एक बात तो पक्की है कि आप H+ जहां से निकाल रहे हो वहां पर सब में एरोमेटिसिटी आ रही है। तो एरोमेटिसिटी वो टर्म नहीं है जिसकी हेल्प से हम बता सके कौन ज्यादा स्टेबल है। लेकिन उसके बाद ये जो ग्रुप लगे हैं, CMe3 group लगा हुआ है, CF3 group लगा हुआ है, CCl3 group लगा हुआ है, ये अपना कैसा बिहेवियर दिखा रहे हैं, इनकी वजह से कैसा POLARISING EFFECT लग रहा है, ये प्लस आई है या माइनस आई है, या ऐसे बोलो ये इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग है या इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग है। अगर इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग है तो नेगेटिव चार्ज को और स्टेबलाइज करेंगे तो और वीक होगा, इसके कोरस्पॉन्डिंग एसिड और स्ट्रॉन्ग होंगे। तो हम यहाँ पर अब बस हमें इनका इफेक्ट देखना है। देखो अगर मैं CMe3 की बात करता हूं तो आपको पता है ये एक इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग ग्रुप है, तो मैं बोल सकता हूं this is electron donating group. अगर मैं CF3 और CCl3 की बात करता हूं, ये क्या है आपके पास इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप, और ये भी आपके पास क्या है इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप। अब इन दोनों में बात करते हैं कि दोनों में ज्यादा अच्छा इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप कौन सा है, तो हम जानते हैं CF3 fluorine की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा है तो हम बोलेंगे स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप।
तो हमारा सवाल ओवरऑल खत्म हो गया। जो सबसे स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप रखेगा उसकी एसिडिटी सबसे ज्यादा, तो C की एसिडिटी सबसे ज्यादा। उसके बाद हम बोलेंगे D की एसिडिटी, उसके बाद इन दोनों में हम बोलेंगे ये तो इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप है, तो हम बोलेंगे कि A वाले की एसिडिटी और लास्ट में बोलेंगे B वाले की एसिडिटी। मैं उम्मीद कर रहा हूं ये आपको सवाल समझ में आ रहे हैं। आपको यहां पर POLARISING EFFECT लगाना है जो मैं बात कर रहा हूं, चार्ज सेपरेशन कहां हो रहा है, कहां पर इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप है और कहां पर इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर 3 की बात करते हैं। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 1 हो गया, क्वेश्चन नंबर 2 हो गया, क्वेश्चन नंबर 3 हो गया। जितना आप ऑर्गेनिक केमिस्ट्री को क्वेश्चन से अप्रोच करोगे उससे ज्यादा ही समझ में आएगा। चीजों को रटने से, याद करने से कुछ नहीं होने वाला। क्वेश्चन में जितना अप्लाई करोगे उतना ज्यादा आपके कॉन्सेप्ट्स क्लियर होंगे। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर 3 की अगर मैं बात करता हूं तो देखना, मैं यहां पर ही कंपाउंड बना रहा हूं, H, यहां पर एक CF3 है, ऐसे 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 ही यहां पर एक और मैं कंपाउंड बना रहा हूं यहां पर, और एक और कंपाउंड है हमारे पास यहाँ पर ऐसे, और यहाँ पर H और यहाँ पर CMe3। अब आपका मन करे तो सब जगह CMe3 लगा लो, सब जगह CMe3 लगा लो, सब जगह CMe3 लगा लो और सब जगह CMe3 लगा लो। ऐसे ही इस वाले क्वेश्चन में भी आप सब जगह CF3 लगा लो, डरावना बनाने के लिए। कुछ नहीं है भैया, डरावना बना रहे हैं, ज्यादा इसमें कुछ नहीं है, कॉन्सेप्ट तो वही रहेंगे। तो अगर मैं इस सवाल की बात करता हूं, मुझे दोबारा से बताइए इसमें pKa order या फिर एसिडिटी ऑर्डर बताओ, आप लोग कंफ्यूज आते हो। एसिडिटी ऑर्डर का उल्टा ही जस्ट क्या होगा, pKa order. तो आप तो मुझे बताइए इसमें एसिडिटी ऑर्डर क्या होगा। तो दोबारा से वही सवाल कि सर अगर मुझे एसिडिटी ऑर्डर देखना है तो मुझे H को देखना है, तो जरा ध्यान से देखिए, यहां पर H है, यहां पर H है और यहां पर H है। अगर मैं तीनों ही H को देख रहा हूं, ये हमारे पास A था, ये हमारे पास B था और ये हमारे पास C था। तीनों ही H को निकालने के बाद अगर आप देखोगे तो ये वाला भी एरोमेटिक बन रहा है, देखो 2 2 4 और 2 6, और ये वाला भी 2 2 4 और 2 6, यहां पर नेगेटिव चार्ज आएगा, एरोमेटिक बन रहा है। देखो बेसिक केमिस्ट्री बहुत अच्छी आनी चाहिए, एडवांस पढ़ रहे हो बेसिक आती ही नहीं तो कोई फायदा नहीं है पढ़ने का, ठीक है। और ये वाला आपका हो जाएगा एंटी एरोमेटिक। जरा ध्यान से देखिए, 4 पाई इलेक्ट्रॉन है, 2 तो यहां पर तो चलिए अब हम लोग बात करते हैं POLARISING EFFECT में ही अपना लास्ट फैक्टर जो कि है रिंग साइज, और इसके बारे में मैं आपको बहुत इंपॉर्टेंट बात बताने जा रहा हूँ, उसको आपको याद करना है। देखिए, अगर मैं रिंग साइज की बात करता हूं तो इस चीज़ को समझाने के लिए मैं एक एग्जांपल उठा लेता हूं। मान लीजिए एग्जांपल मेरा कुछ इस तरीके से है, दो रिंग है आपस में फ्यूज्ड हैं इस तरीके से, और दोनों ही रिंग के फ्यूज होने पर मैं आपसे ये पूछना चाहता हूं कि इन दोनों ही रिंग में किसका इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग नेचर है और किसका इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग नेचर है। तो मैंने आपको ऐसा क्वेश्चन पिछले लेक्चर में करवाया था। मैंने यह बताया था कि यहाँ पर जो ये इंटरनल बॉन्ड एंगल है वो कम है, तो एक्सटर्नल बॉन्ड एंगल क्या होगा, ज़्यादा। एक्सटर्नल बॉन्ड एंगल की वजह से जो इसका परसेंट एस करेक्टर होगा वो इस रिंग का क्या होगा, ज़्यादा। ऐसे ही अगर मैं इसमें बात करता हूं तो इसका इंटरनल बॉन्ड एंगल बड़ा है तो एक्सटर्नल बॉन्ड एंगल छोटा होगा, जिसकी वजह से इसका परसेंट एस करेक्टर क्या होगा, कम। इस रिंग का परसेंट एस करेक्टर ज्यादा, इस रिंग का परसेंट एस करेक्टर कम। तो अब इसकी वजह से हम लोग ये चीज समझ सकते हैं बहुत अच्छे से कि यहां पर अगर परसेंट एस करेक्टर ज्यादा तो इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी भी ज्यादा रही होगी, है ना, सिंपल सी बात है। मैंने परसेंट एस करेक्टर को ज्यादा कैसे कह दिया, क्योंकि आपको एक और बात पता होनी चाहिए कि percent S character is directly proportional to bond angle, ठीक है। तो मैं कह सकता हूं बहुत ही आसानी से कि ये जो रिंग है, ये रिंग क्या अपना दिखाएगी, यह अपना इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप नेचर दिखाएगी। उसी के सामने ये जो रिंग है ये रिलेटिवली अपना क्या दिखाएगी, इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग ग्रुप इफेक्ट। इस बात से मैं आपको समझाना ये चाहता हूं कि ये रिंग छोटी थी और ये रिंग बड़ी थी, तो जो छोटी रिंग है उसका ऑटोमेटिकली एक बात समझ में आ रही है कि उसकी परसेंट एस करेक्टर ज़्यादा तो उसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी भी ज़्यादा। तो मैं यहाँ पर सिंपल सा बोल सकता हूँ कि जो भी हमारे पास इलेक्ट्रोनेगेटिविटी होती है, या फिर मैं बोल सकता हूँ परसेंट एस करेक्टर होता है, वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू होता है ring size, inversely proportional to होता है रिंग साइज। और वह जो रिंग होनी चाहिए वह सैचुरेटेड होनी चाहिए। कैसी होनी चाहिए, सैचुरेटेड। यहाँ पर एक बात और बता सकता हूं, और जो थ्योरेटिकल इफेक्ट्स होने चाहिए वो जो लगने वाले थ्योरेटिकल इफेक्ट्स होने चाहिए रिंग के ऊपर वह सेम होने चाहिए, should be same, theoretical effects should be same. इस बात को मैं अभी एग्जांपल के थ्रू समझाने वाला हूं, ठीक है। इस बात को आपको, इतनी बात को बहुत अच्छे से याद रखना है कि जैसे जैसे रिंग की साइज बढ़ेगी वैसे वैसे उसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कमेगी, है ना। इस बात को समझते हुए अब मैं चीजों को आगे लेके चलता हूं। मान लीजिए मैं क्वेश्चन नंबर पहला उठाता हूं, और क्वेश्चन नंबर पहला उठाने पर क्वेश्चन कुछ इस प्रकार होगा कि यहां पर हमारे पास ये 6 मेंबर्ड रिंग है, यहां पर डबल बॉन्ड O है और यहां पर H है। ऐसे ही यहां पर हमारे पास 5 मेंबर्ड रिंग है, यहां पर डबल बॉन्ड O है, यहां पर H है। ये हमारे पास पहला क्वेश्चन है। ऐसे ही मैं दूसरा क्वेश्चन उठाता हूं, फिर सारे क्वेश्चन मैं एक साथ कराने वाला हूं। दूसरे क्वेश्चन में अगर आप ध्यान से देखोगे तो मैं यहाँ पर C double bond O 2 लगा देता हूं और यहाँ पर ये H।
ऐसे ही मैं यहाँ पर 5 मेंबर रिंग लेता हूँ और यहाँ पर C double bond O double bond O और यहाँ पर H, ये इंडिकेटेड H हैं। तो कहीं ना कहीं ये जो सवाल भी होगा वो कहीं ना कहीं एसिडिटी से रिलेटेड सवाल होंगे सारे के सारे, है ना। अब अगर मैं ऐसे ही एक क्वेश्चन और बना दूं जहां पर दोनों ही क्वेश्चन को कंबाइन कर दूं, तो दोनों ही क्वेश्चन को कंबाइन करने पर मेरे सामने क्या आएगा, मेरे सामने दोनों क्वेश्चन को कंबाइन करने पर कुछ इस तरीके से आ जाएगा, डबल बॉन्ड O, ये इंडिकेटेड H है। ऐसे ही मैं 5 मेंबर रिंग बना दूं, यहाँ पर डबल बॉन्ड O और ये इंडिकेटेड H है। ऐसे ही मैं यहाँ पर एक और 5 मेंबर रिंग बनाता हूँ, इस बार C double bond O एक ही होगा। और लास्ट में हम लोग क्या करेंगे, एक 6 मेंबर रिंग है जिसमें सिर्फ एक C double bond O रहेगा और यहाँ पर क्या रहेगा, H रहेगा। ये हमारे पास कुछ 3 क्वेश्चंस हैं और 3 क्वेश्चन के माध्यम से हम कॉन्सेप्ट सीखते हैं। देखिए, अगर मैंने आपसे बात की थी कि एसिडिटी ऑर्डर इन दोनों में अगर मुझे बताना है तो दोनों में से किसका ज्यादा होगा, तो आप ये देखिए कि इस रिंग की साइज क्या है, बड़ी, और इस रिंग की साइज क्या है, छोटी। और अभी अभी हमने एक बात सीखी है कि जब रिंग की साइज बड़ी होगी तो उसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या होगी, कम। तो हम बोल सकते हैं कि जो छोटी मेंबर रिंग होगी उसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा होगी, और इलेक्ट्रोनेगेटिविटी अगर किसी की ज्यादा होती है तो उसकी नेगेटिव चार्ज होल्डिंग कैपेसिटी ज्यादा होती है इस H+ को निकालने के बाद। तो हम बोल सकते हैं इन दोनों ही में ये ज्यादा अपना एसिडिक ऑर्डर दिखाएगा। ये कॉन्सेप्ट मुझे आपको समझाना था। ऐसे ही अगर मैं इस क्वेश्चन में बात करता हूं, ये बड़ी रिंग है, ये छोटी रिंग है, तो इसमें इसका एसिडिक कैरेक्टर ज्यादा हो जाएगा। दोनों में ही C double bond O है, दोनों में ही C double bond O है। ये यहां पर डिसाइडिंग फैक्टर नहीं है। Deciding factor is ring size, कि जो रिंग की साइज है वह जितनी छोटी, इसका मतलब उसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी उतनी ज्यादा, इसका मतलब उसकी नेगेटिव चार्ज होल्डिंग कैपेसिटी उतनी ज्यादा, इसका मतलब उसके कॉन्जुगेट बेस क्या होगा, वीक, और उसके कॉरस्पॉन्डिंग एसिड क्या होगा, स्ट्रॉन्ग। इस बात को आप लोग बहुत अच्छे से समझिए, इस पॉइंट को। अब मैं इन दोनों को क्वेश्चन को यहां पर एक साथ इकट्ठा कर दिया है। अब मुझे जो आपको समझाना है वो इस बात को समझाना है, theoretical effect should be same, theoretical effect should be same. इस बात का मतलब क्या है, अगर मैं इन चारों क्वेश्चन में कंपेयर करता हूं, मान लीजिए ये मेरे पास A है, ये मेरे पास B है, ये मेरे पास C है और ये मेरे पास D है। इन चारों क्वेश्चन में जब मैं कंपेयर करूंगा तो कंपेयर करते समय मुझे ध्यान रखना है कि मैं सिर्फ जो कंपेरिजन करूंगा वो A और B में ही कर सकता हूं, ऐसे ही मैं C और D में कंपेयर कर सकता हूं। मतलब यह है कि यहां पर ये जो रिंग साइज है वह तभी वर्क करता है जब आपका जो थ्योरेटिकल इफेक्ट है, जैसे रेजोनेंस, थ्योरेटिकल इफेक्ट में एग्जांपल आप ले लो समझने के लिए, रेजोनेंस वो जब क्या हो, सेम। अगर आप यहां पर बात करोगे कि इन दोनों में मैं क्यों एक साथ काम कर सकता हूं, क्योंकि यहां पर भी C double bond है और यहां पर भी C double bond है, दोनों में ही ऐसा इस तरह से है, तो मैं इन दोनों में कंपेयर करके बोल सकता हूं कि B की एसिडिटी ज्यादा है A से।
और C और D की एसिडिटी अपने आप में कम हो जाएगी। कम होने का कारण क्या होगा, क्योंकि इसमें दो C double bond O group है और इसमें एक C double bond O group है। अब मैं इनका आपस में कंपेयर कर सकता हूं, जिसमें C की एसिडिटी ज्यादा होगी D से। ये बात मैं आपको समझाना चाहता हूं कि यहां पर सबसे पहले थ्योरेटिकल इफेक्ट देखने हमें, उसके बाद रिंग साइज देखना है। तो इस क्वेश्चन में ये दोनों तो ज्यादा एसिडिक हैं ही, क्योंकि इन दोनों में C double bond O, C double bond O दो ग्रुप्स हैं, लेकिन इन दोनों में सिर्फ एक ही C double bond O group है, जिसकी वजह से जो कंपैरिजन होगा वो हमेशा तब होता है जब थ्योरेटिकल इफेक्ट लगने वाले सेम होते हैं। तो इस लाइन का मतलब यही था। ऐसे ही इन सारी बातों के साथ मैं यहाँ पर एक और बेहतरीन सा कॉन्सेप्ट समझाना चाहता हूँ। वो बेहतरीन सा कॉन्सेप्ट क्या है उसको समझिए। देखिए, अगर मैं उस कॉन्सेप्ट की बात करता हूं तो मैं इन क्वेश्चंस को मिटाता हूं और इन्हीं क्वेश्चन की जगह वो क्वेश्चन लिखता हूं। मान लीजिए हमारे पास एक साइक्लिक हो कंपाउंड और एक एसाइक्लिक हो। प्रीवियस ईयर नेट का क्वेश्चन है, इससे मिलता जुलता। तो पहले मैं आपको कॉन्सेप्ट समझा दूं बहुत अच्छे से। मेरा क्वेश्चन ये है कि मान लीजिए आपके पास क्या है, क्वेश्चन नंबर 4। एक तो आपके पास इस तरीके से यहां पर double bond O, double bond O और ये इंडिकेटेड H। ऐसे ही आपके पास यहां पर double bond O, double bond O और यहां पर इंडिकेटेड H। अब मेरा सवाल है कि इन दोनों में एसिडिटी किसकी ज्यादा होगी। तो इस बात को समझने के लिए, इस पॉइंट को समझने के लिए आप पहले ये चीज समझिए कि दोनों ही के अंदर ये तो क्या है, सबसे पहले साइक्लिक है, चलो बहुत बढ़िया, और ये क्या है, एसाइक्लिक है। तो दोनों में थ्योरेटिकल इफेक्ट सेम है, मतलब कि इस पे 2 C double bond O group है जो कि कॉन्जुगेशन में है, है ना, और इस पे भी क्या है, 2 C double bond O group है जो कि क्या है, कॉन्जुगेशन में है। तो इन दोनों का ही थ्योरेटिकल इफेक्ट सेम है। और हमेशा माना जाता है कि साइक्लिक वाले की एसिडिटी ज्यादा होती है एज कंपेयर टू एसाइक्लिक वाले की। ऐसा क्या रीजन है? ऐसा रीजन ये है कि रिंग बनाते समय, ये जो इससे रिंग बन रही होगी, तो रिंग बनाते समय इनका जो परसेंट एस करेक्टर है वो कहीं ना कहीं समवॉट इंक्रीज हो गया होगा, और परसेंट एस करेक्टर अगर इंक्रीज हो जाएगा तो वहां पर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या हो जाएगी, इंक्रीज। फिर उसी लाइन को आप दोबारा से रिपीट करते जाइए। इस पॉइंट को आपको समझना है, बहुत अच्छे से याद रखना है। अब इसी से मिलता जुलता जो आपका नेट का सवाल आया था, वो सवाल देखना कैसा है। यहाँ पर देखिएगा तो यहाँ पर ऐसे double bond O, double bond O और यहाँ पर H, ऐसे ही C double bond O, C double bond O, यहाँ पर H, और लास्ट में आप ये ओपन वाला बना दो, ठीक है। देखिए अगर मैं इन तीनों क्वेश्चन की बात करता हूं तो मैं इसको A बोल सकता हूं, इसको मैं B बोल सकता हूं और इसको मैं C बोल सकता हूं। तीनों क्वेश्चंस में हमें पास अच्छे साफ साफ समझ में आ रही है, ये दोनों साइक्लिक हैं और ये एसाइक्लिक है, और दोनों के सबके तीनों के कॉन्जुगेशन इफेक्ट सेम है। इसमें भी दो C double bond O group हैं, इसमें भी दो C double bond O group हैं, इसमें भी दो C double bond O group हैं। तो जिसकी वजह से मैं बोल सकता हूं बहुत आसानी से कि B वाले की एसिडिटी सबसे ज्यादा होगी, फिर A वाले की और फिर लास्ट में C वाले की।
सी वाले की सबसे कम होने का कारण क्या है? क्योंकि सर ये एसाइक्लिक है और साइक्लिक वाले एसाइक्लिक से थोड़े से ज़्यादा एसिडिक कैरेक्टर होते हैं, और रीजन मैंने आपको बता दिया है, ठीक है। और इन दोनों में मुझे अब आपको समझाने की जरूरत नहीं है। इसकी रिंग साइज छोटी है और रिंग साइज छोटी होने की वजह से इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या होगी, ज़्यादा। तो ओवरऑल रिंग साइज से रिलेटेड मुझे ये वाला कॉन्सेप्ट को समझाना था जो कि पेपर में आया भी गया है। अब बात समझिएगा, ये जो रिंग साइज वाला फैक्टर होता है ये एक लूज POLARISING effect होता है। क्योंकि ये लूज POLARISING effect है तो कहीं ना कहीं हम लोग इसको इग्नोर कर देते हैं जब हम लोग रिएक्शन मैकेनिज्म इन्वॉल्व करते हैं। जब हम लोग रिएक्शन मैकेनिज्म पढ़ते हैं तो इस फैक्टर को हम कहीं ना कहीं इग्नोर करते हैं। इस पॉइंट को कहीं ना कहीं थोड़ा याद रखना कि रिएक्शन मैकेनिज्म में हम ये वाला कॉन्सेप्ट यूज नहीं करने वाले। चलिए, ये हमारा ओवरऑल POLARISING effect के बारे में था। एक बार चीजों को रिकॉल करते हैं। पूरे के पूरे POLARISING effect में हमने अभी तक पढ़ा क्या? हमने सबसे पहले पढ़ा कि POLARISING इफेक्ट दो प्रकार के होते हैं, एक तो होता है इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस बेस्ड और एक होता है ऑर्बिटल कॉन्ट्रीब्यूशन बेस्ड। फिर हमने इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस बेस्ड में पढ़ा कि एटम एटम में हो सकता है, ग्रुप ग्रुप में हो सकता है, एटम रिंग में हो सकता है, रिंग रिंग में हो सकता है। फिर हमने कुछ क्वेश्चंस को अटेम्प्ट किए, उन क्वेश्चंस में हमने POLARISING इफेक्ट को लगाया on the basis of electronegativity difference, ठीक है। आज के लेक्चर में हमने स्टार्ट किया ऑर्बिटल कंट्रीब्यूशन बेस्ड, जिसमें हमने बात समझी कि यदि एटम सेम है तो ऑर्बिटल कंट्रीब्यूशन बेस्ड कभी कभी डोमिनेट कर जाता है ओवर कॉन्जुगेशन इफेक्ट। उसके बाद हमने आगे बढ़ा, हमने एक पूरा का पूरा ऑर्डर याद किया POLARISING इफेक्ट के लगने का। POLARISING इफेक्ट सबसे ज्यादा present descriptor with more electronegative atom लगता है और सबसे कम वीक वंडरबल इफेक्ट लगता है, ठीक है। ये सारी की बात के बाद हमने कुछ क्वेश्चंस किए। उन क्वेश्चंस को कराने का मेरा सिर्फ एक मोटिव था कि आप लोग POLARISING इफेक्ट का मतलब समझो, आप लोग चार्ज सेपरेशन का मतलब समझो, किस तरीके से चार्ज सेपरेशन हो रहा है। फिर लास्ट में मैंने आपको ये रिंग साइज के बारे में बताया, क्योंकि सबसे इंपॉर्टेंट बात है, इस बात को आप मत भूलना, ठीक है। और एक जो सबसे इस मतलब लाइन जो सबसे मेन लाइन होती है कि POLARISING इफेक्ट का मतलब ही क्या समझोगे, चार्ज सेपरेशन। और चार्ज सेपरेशन कौन सबसे ज्यादा करेगा? जो कैटायन होगा वो सबसे ज्यादा करेगा, फिर न्यूट्रल वाला करेगा और फिर लास्ट में एनायन वाला करेगा। इस तरीके से हमारा पूरा POLARISING इफेक्ट खत्म होता है। अब इसी के साथ हम अपना अगला लेक्चर स्टार्ट करेंगे। तो आप सभी लोगों को मेरा धन्यवाद।